हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में बिहार SSC 3rd CGL Rukmini प्रकाशन का दूसरा सेट शुरू करेंगे। पहला सेट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। इससे पहले चैनल पर Bihar SSC CGL Spark Publication का प्रैक्टिस सेट हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाइए और अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में बताइए। तो चलिए रुक्मिणी का दूसरा सेट शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, ताजे पानी की सबसे बड़ी झील लेक सुपीरियर कहाँ स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ताजे पानी की सबसे बड़ी झील लेक सुपीरियर संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। सुपीरियर लेक यूएसए एवं कनाडा के मध्य स्थित है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी का झील वुलर झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का झील राजस्थान में है। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रीय वाद्य संगीत में सुविख्यात थे? M S Subbulakshmi. Option B right answer हो जाएगा। एम एस सुब्बालक्ष्मी प्रथम भारतीय महिला है जो यूएनए में अपनी कला का प्रदर्शन की। महात्मा गांधी इनके प्रशंसक थे। भारत सरकार ने उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में एम एस सुब्बालक्ष्मी और सी सुब्रमण्यम को भारत रत्न दिया। निम्न में से किसने कम से कम दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है? मैडम क्यूरी। मैडम क्यूरी और उनके पति पियरे क्यूरी के साथ संयुक्त रूप से वर्ष 1903 में भौतिकी के क्षेत्र में तथा वर्ष 1911 में मैडम क्यूरी रसायन के क्षेत्र में रेडियम और पोलोनियम की खोज के लिए दिया गया। मैडम क्यूरी के बेटी और दामाद को भी नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी के बाद सत्याग्रह का नेतृत्व किसने की थी? सरोजिनी नायडू ने। सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी के बाद सत्याग्रह का नेतृत्व सरोजिनी नायडू ने की थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान धरासना स्थान आंदोलन का केंद्र बिंदु था। गांधी जी ने नमक आंदोलन में तेजी लाने के लिए धरासना की नमकशाला पर नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ने का निश्चय किया, किंतु इसके पूर्व ही गांधी जी को गिरफ्तार कर 5 मई 1930 को यरवदा जेल भेज दिया गया। उनके स्थान पर अब्बास तैयब जी ने आंदोलन का नेतृत्व किया, किंतु उनकी भी गिरफ्तारी के बाद सरोजिनी नायडू और इमाम साहब ने आंदोलन का नेतृत्व किया। सरोजिनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष तथा उत्तर प्रदेश व देश की प्रथम महिला राज्यपाल रह चुकी है। भारतीय रंगमंच में यवनिका पर्दा का शुभारंभ किसने किया? यूनानियों ने। भारतीय रंगमंच पर यवनिया या पर्दा की शुरुआत यूनानियों ने किया। भारत में संगीत की शुरुआत सामवेद से होता है। संतान संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया?
दामोदर माउजो को। भारतीय संविधान में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस देश के संविधान से प्रेरित है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। भारतीय संविधान में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रेरित है। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। संविधान के अनुच्छेद 108 में इसका वर्णन है। भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफ़ी की किस्म है अरेबिका, ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत में अरेबिका अधिकतम कॉफ़ी उगाने वाली किस्म है। कॉफ़ी भारत में सबसे अधिक कर्नाटक में होता है। ब्राज़ील विश्व में कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन करता है। किस योजना के अंतर्गत सरकार ने वह कृषि नीति बनाई जिसने हरित क्रांति को जन्म दिया? तृतीय पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन डी होगा। तृतीय पंचवर्षीय योजना में जो कृषि का रूपरेखा तैयार किया गया वह हरित क्रांति के रूप में परिणित हो गई। तृतीय पंचवर्षीय योजना का अवधि 1961 से 1966 ईस्वी के बीच है। अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य होता है, तो अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य निर्यात को बढ़ावा देना होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। भारत में अब तक तीन बार रुपया का अवमूल्यन किया गया है। उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियासठ और उन्नीस सौ इक्यानवे में रुपया का अवमूल्यन हुआ है। संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण है अपर्याप्त उत्पादन क्षमता। संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण है अपर्याप्त उत्पादन क्षमता। अपर्याप्त उत्पादन क्षमता का सीधा संबंध अर्थव्यवस्था के आकार से है। भारतीय अर्थव्यवस्था विश्व की छठवीं बड़ी अर्थव्यवस्था है, जबकि भारत चीन के बाद दूसरा बड़ा जनसंख्या वाला देश है। भारत में सबसे अधिक संरचनात्मक बेरोजगारी है। भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? एक राज्यों का संघ, ऑप्शन बी होगा। भारतीय संविधान में भारत को एक राज्यों का संघ कहा गया है। भारतीय संविधान के भाग एक के अनुच्छेद एक में भारत के राज्य क्षेत्र का वर्णन है। भाग दो का अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता से संबंधित है। भारत में एकल नागरिकता है जो ब्रिटेन से लिया गया है। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उस पर किस समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके। चौदह दिन, ऑप्शन बी हो जाएगा। लोकसभा द्वारा पारित विधेयक जो धन विधेयक है, राज्यसभा यदि चौदह दिनों के अंदर स्वीकृति नहीं देती है तो दोनों सदनों द्वारा पारित मान लिया जाता है। धन विधेयक सर्वप्रथम लोकसभा में लाया जा सकता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना निम्नलिखित में से की जाती है।
बिस्मार्क से। सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना बिस्मार्क से किया जाता है। बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण किया, वह महान राजनीतिज्ञ थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत का एकीकरण किया। भारत के प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री सरदार पटेल थे। सरदार पटेल को भारत का लौह पुरुष कहा जाता है। नेताजी इंडियाज इंडिपेंडेंस एवं ब्रिटिश आर्काइव्स पुस्तक के लेखक कौन हैं? Doctor Kalyan Kumar Dey. Option C हो जाएगा डॉक्टर कल्याण कुमार डे। किसी वस्तु का पूंजी तथा उत्पादन का अनुपात किसका माप है? उत्पादन की प्रति इकाई में निविष्ट पूंजी की राशि। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रिट जारी की जाती है उच्चतम न्यायालय द्वारा। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए उच्चतम न्यायालय द्वारा रिट जारी किया जाता है। मौलिक अधिकार के हनन होने पर उच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालय रिट जारी कर सकते हैं। उच्च न्यायालय मौलिक अधिकार के साथ अन्य प्रायोजन के लिए भी अनुच्छेद 226 के अधीन पांच प्रकार का रिट जारी कर सकता है। भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस या नवीकरणीय ऊर्जा दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? 20 अगस्त को मनाया जाता है। गांधी इन चंपारण पुस्तक के लेखक कौन है? दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर। गांधी इन चंपारण पुस्तक के लेखक दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर है। चंपारण का किसान आंदोलन अप्रैल 1917 में हुआ था। गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह और अहिंसा के अपने आजमाए हुए अस्त्र का भारत में पहला प्रयोग चंपारण की धरती पर ही किया। गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए। इन्होंने वहां नटाल कांग्रेस की स्थापना की। 1915 में गांधी जी भारत वापस आ गए। निम्नलिखित देशों में से किस देश में तकलामाकन मरुस्थल स्थित है? चीन में। तकलामाकन मरुस्थल चीन के सिक्यांग प्रांत में स्थित है। गोबी मरुस्थल मंगोलिया में स्थित है। गोबी मरुस्थल एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा है जो उत्तरी पश्चिमी अफ्रीका में है तथा यह दस देशों में विस्तृत है। मानचित्र बनाने के विज्ञान को कहते हैं कार्टोग्राफी। मानचित्र के विज्ञान कार्टोग्राफी में मानचित्र की विस्तृत अध्ययन किया जाता है। मुद्रास्फीति के अंतर्गत मुद्रास्फीति के अंतर्गत मुद्रा का मूल्य घटता है। ऑप्शन ए हो जाएगा मुद्रा का मूल्य घटता है। आईएमएफ की पूंजी किसके योगदान से बनती है? सदस्य राष्ट्र। आईएमएफ की पूंजी सदस्य राष्ट्र के सहयोग से बनती है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1944 के ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में हुई तथा 27 दिसंबर 1945 को प्रभावी हुआ। आईएमएफ विश्व बैंक के सहयोगी संस्थान है। भारत विश्व बैंक के सदस्य देश है। आईएमएफ का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ स्थित है? हैदराबाद में। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी हैदराबाद में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद में स्थित है। कृषि विभाग की स्थापना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के समय में हुआ था। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार की बिजली का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तापीय बिजली। भारत में तापीय बिजली का उत्पादन सबसे अधिक होता है। भारत के कुल बिजली में लगभग सड़सठ प्रतिशत बिजली तापीय ऊर्जा से प्राप्त होता है। भारत में कोयला से सबसे अधिक बिजली प्राप्त किया जाता है। कोयला को काला हीरा भी कहा जाता है। जब स्वतंत्रता की माउंटबेटन योजना स्वीकार की गई उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? आचार्य जे बी कृपलानी। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में जब भारत स्वतंत्रता प्राप्त किया उस समय लॉर्ड माउंटबेटन भारत का गवर्नर जनरल थे। उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में कांग्रेस के अध्यक्ष पट्टाभी सीतारमैया थे। भारत के आज़ादी के समय ब्रिटेन में क्लीमेंट एटली प्रधानमंत्री थे। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष है। राज्यसभा और विधान परिषद के चुनाव लड़ने की आयु 30 वर्ष है। ग्राम पंचायत के चुनाव में उम्मीदवार की आयु 21 वर्ष न्यूनतम है। राज्यपाल, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के लिए आयु न्यूनतम 35 वर्ष है। यह विचार किसने विकसित किया था कि साधन ही उद्देश्यों का औचित्य बनाते हैं? महात्मा गांधी। ऑप्शन डी हो जाएगा महात्मा गांधी। किसने कहा था कि स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है? महात्मा गांधी ने। भारतीय संविधान की उद्देशिका में परिवर्तन किस संशोधन अधिनियम से किए गए थे? बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976। भारतीय संविधान में अब तक एकमात्र संशोधन उद्देशिका या प्रस्तावना में हुआ है, वह बयालीसवां संशोधन 1976 के द्वारा किया गया। इस संविधान संशोधन द्वारा समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़ा गया। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। भारतीय संविधान में तीन प्रकार के संशोधन का प्रावधान है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन का प्रावधान किया गया है। संसद के किसी भी सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए? छः महीने से। संसद के किसी भी सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए। भारत में एक वर्ष में तीन सत्र आयोजित किया जाता है। पहला बजट सत्र, इसके बाद मानसून सत्र, तीसरा जो है शीतकालीन सत्र। भारत में संसदीय प्रणाली है। संसदीय प्रणाली का जनक ब्रिटेन है।
एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर है। हिंदू, बौद्ध और जैन हिंदू, बौद्ध और जैन शैलकृत मंदिर एलोरा के गुफाओं में अवस्थित है। एलोरा का कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम द्वारा किया गया। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम था रामतनु पांडे, ऑप्शन सी हो जाएगा। तानसेन स्वामी हरिदास के शिष्य थे। अकबर स्वामी हरिदास से मिलने वृंदावन गए थे। तानसेन अकबर के नवरत्न में से एक थे। अबुल फजल ने लिखा है कि तानसेन जैसा गायक एक हजार वर्ष में नहीं जन्म लिया। किस अधिनियम की महत्वपूर्ण विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? 1935 की। 1935 अधिनियम की महत्वपूर्ण विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी। भारत शासन एक्ट 1935 भारत में ब्रिटिश काल का सबसे महत्वपूर्ण एक्ट है। इस एक्ट द्वारा प्रांतों को अधिक अधिकार प्रदान किया गया। राज्यों में द्वैध शासन 1935 एक्ट द्वारा समाप्त कर दिया गया। महाबलीपुरम के सात पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित कला के साक्षी हैं? पल्लवों के द्वारा। महाबलीपुरम के सात पैगोडा पल्लव कला से संबंध है। भारत के दक्षिण में पल्लव वंश ने कला और साहित्य को संरक्षण प्रदान किया। नरसिंह वर्मन प्रथम ने महाबलीपुरम का रथ मंदिर बनाए, जिसे तट मंदिर भी कहा जाता है। नरसिंह वर्मन प्रथम पल्लव वंश के महानतम शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. Lord Canning Bharat के प्रथम वायसराय भी था। महात्मा बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? शाक्य वंश से, ऑप्शन सी होगा। महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध जो है ये शाक्य वंश से संबंधित है। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक महात्मा बुद्ध या सिद्धार्थ का जन्म कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक ग्राम में शाक्य क्षत्रिय कुल में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ। इनके पिता शुद्धोधन शाक्य गण के मुखिया थे। माता महामाया कोलीय वंशीय थी। निम्नलिखित में से किसको सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी भी नहीं मिलेगी? श्रीनगर को। श्रीनगर को सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी भी नहीं मिलेगी। सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें उन्हीं स्थानों या क्षेत्रों को मिलती है जिसकी स्थिति ग्लोब पर साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से साढ़े तेईस डिग्री साउथ अक्षांशों के बीच होती है। श्रीनगर साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ अक्षांश के उत्तर में स्थित है, जिस कारण उसे ऊर्ध्वाधर किरणें प्राप्त नहीं हो सकती। श्रीनगर झेलम नदी के किनारे अवस्थित है। भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? 1911 से 21 में। भारत में जनगणना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में सर्वप्रथम लॉर्ड मेयो के समय में हुआ था। नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी से लॉर्ड रिपन के समय से प्रारंभ हुआ था।
निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अजैव और नवीकरणीय है? जल। जल संसाधन अजैव और नवीकरणीय है। भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत तापीय ऊर्जा है। निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं आता है? मथुरा। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में पानीपत, खुर्जा, रोहतक आते हैं, मथुरा नहीं आते हैं। भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? गोदावरी को। गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है। दक्षिण की गंगा कावेरी नदी को कहा जाता है। श्रीरंगपट्टनम कावेरी नदी पर स्थित है। गोदावरी दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है। भारत की सबसे बड़ी नदी गंगा है। गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। तंजानिया की राजधानी है डोडोमा। तंजानिया की राजधानी डोडोमा है। केन्या की राजधानी नैरोबी, युगांडा की राजधानी कंपाला, जाम्बिया की राजधानी लुसाका। अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? दस डिग्री चैनल के द्वारा। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर बनाए जाते हैं सिलिकॉन के। आईसी चिप की खोज रॉबर्ट नॉयस और जैक किल्बे ने किया। आतंकवाद से पीड़ितों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? 21 अगस्त को। मार्च 2022 में जमशेदपुर में आयोजित सैफ अंडर 18 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप किसने जीता? भारत ने। मार्च 2022 में किसे एबेल पुरस्कार 2022 किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? डेनिस पॉर्नेल सुलिवन को। ऑप्शन सी हो जाएगा डेनिस पॉर्नेल सुलिवन। पंचायती राज सम्मिलित किया गया है राज्य सूची में। पंचायतों को संविधान की सातवीं अनुसूची में राज्य सूची की प्रविष्टि पाँच का विषय है। इसके गठन तथा चुनाव कराने का अधिकार राज्य निर्वाचन आयोग को है। बिहार सरकार ने किसकी जन्म दिवस को शिक्षा दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जन्म 11 नवंबर 1888 ईस्वी में मक्का में हुआ था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। पृथ्वी के वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो तरंगों को पृथ्वी के पृष्ठ पर परावर्तित करती है? आयन मंडल। आयन मंडल संचार मंडल के लिए आदर्श मंडल है। वायुमंडल की सभी महत्वपूर्ण घटनाएं क्षोभ मंडल में होती है। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आपको गलत को चुनना है। पहला देखिए, नाइलॉन थर्मोप्लास्टिक, तो ये सही है। पीवीसी थर्मोसेटिंग, तो ये गलत है। आपको गलत को ही चुनना है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पीवीसी थर्मोप्लास्टिक है।
पेट्रोल से लगी आग को बुझाने में जल प्रभावी नहीं होता, क्यों? क्योंकि जल और पेट्रोल एक दूसरे में अमिश्रणीय हैं और पेट्रोल ऊपरी परत बनाता है, अतः जलता रहता है। गैस के गुब्बारों में हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है, क्यों? क्योंकि यह अदहन है। ऑप्शन सी हो जाएगा इनफ्लेमेबल।
हेलो।
फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस है एसीटिलीन गैस। ऑप्शन ए हो जाएगा एसीटिलीन गैस। माणिक्य, रूबी और नीलम किसके ऑक्साइड है? एल्यूमिनियम के ऑक्साइड। एक फोटो सेल में प्रकाश ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है विद्युत ऊर्जा में।
हाँ।
यूस्टोकी नलिका मानव शरीर के किस भाग में स्थित होती है? मानव शरीर के कान में।
हाँ हाँ।
यदि मनुष्य की एक ही आंख होती तो यदि मनुष्य की एक आंख होती तो दृश्य क्षेत्र कम हो जाता और त्रिविमीय प्रतिबिंब दिखाई नहीं देता, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। दृश्य क्षेत्र कम हो जाता और त्रि त्रिविमीय प्रतिबिंब दिखाई नहीं देता, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। आँख में कॉर्निया को दान किया जाता है। आँख में प्रतिबिंब रेटिना पर वस्तु से छोटा तथा उल्टा बनता है। मानव नेत्र एक कैमरा की तरह कार्य करता है। रुधिर स्कंदन में मदद करने वाला विटामिन है विटामिन के। विटामिन के रक्त के थक्का बनने में सहयोग करते हैं। विटामिन के वसा में घुलनशील है। इसका रासायनिक नाम फिलोक्विनन है।
आबै
निम्नलिखित में से कौन सा सही मेल है? तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा हाइपोटेंशन, दिल का दौरा। अनियततापी प्राणियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? उनके शरीर का तापमान वायुमंडल के अनुसार बदलता रहता है। एड्स वायरस का आनुवंशिक पदार्थ होता है एक सूची R N A, option A हो जाएगा। एड्स वायरस का आनुवंशिक पदार्थ एक सूची आर एन ए होता है।
हाँ हाँ
एड्स रोगी की प्रतिरोधक क्षमता समाप्त हो जाती है। एच I V virus AIDS के लिए जिम्मेवार है।
आइ काल्हि तऽ
रडार के आविष्कारक कौन थे?
आइ काल्हि तऽ एटीएम उटीएम वाला जमाना सब अपन गेल अपन आयल अपन देखा कऽ अपन गेला ओते अपन चलि।
ए एच टेलर एवं लियो सी यंग। खाने का सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate. खाने का सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट है। सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र N A H C O three है।
हाँ हाँ, ये तऽ एटीएम के जमाना एलै आब।
इसे मीठा सोडा या खाने का सोडा भी कहते हैं। इसका रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है। परमाणु पायल का प्रयोग कहाँ होता है?
ताप नाभिकीय संलयन के प्रचालन में। सामान्य प्रयोग में आने वाला मसाला लौंग कहाँ से प्राप्त होता है? फूल की कली से। सामान्य प्रयोग में आने वाला मसाला लौंग फूल की कली से प्राप्त करते हैं। इलायची की पहाड़ी केरल में है। बड़ी इलायची सबसे अधिक भारत के सिक्किम में उत्पादन होती है। केसर मसाला बनाने में पौधों का वर्तिकाग्र भाग काम में लाया जाता है। भारत में केरल को मसो, मसालों का घर कहा जाता है। छोटी इलायची का सर्वाधिक उत्पादन केरल में होता है। जो पदार्थ जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है उसे कहते हैं जलरागी कोलाइड। गामा किरणें क्या होती हैं? रेडियो सक्रिय पदार्थों द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा युक्त किरणें। एक अणु ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से प्राप्त होते हैं। अड़तीस अणु एटीपी। समुद्री खरपतवार निम्न में किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? आयोडीन का। समुद्री खरपतवार आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है। खाने वाला नमक जो कि सोडियम क्लोराइड होता है का आयोडीन एक महत्वपूर्ण अवयव है। साधारण नमक में पोटेशियम आयोडाइड होता है। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। सामान्यतः एक से तीन वर्ष के शिशुओं में प्रोटीन की कमी से निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है? क्वाशियोरकर, ऑप्शन सी हो जाएगा क्वाशियोरकर। जड़ों द्वारा अवशोषित जल शीर्ष तक पहुंचता है दारू द्वारा, दारू या जाइलम द्वारा। कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविकी की शाखा को कहते हैं साइटोलॉजी, ऑप्शन ए हो जाएगा। कोशिकाओं का अध्ययन से संबंधित जैविकी को साइटोलॉजी कहते हैं। पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड जल में घुलनशील घुलकर कौन सा अम्ल बनाता है? H two C O three. Carbon dioxide जल में घुलकर डाई हाइड्रोजन कार्बोनेट बनाता है। इसके बाद देखिए रीजनिंग और मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद मैथमेटिक्स और रीजनिंग का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, या तो वीडियो को रोक करके वीडियो को पॉज करके आप आराम से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। सॉल्व करने के बाद राइट आंसर मैं टिक कर देता हूं, तो राइट आंसर अपना मिला लीजिएगा। यदि साधारण ब्याज पर कोई धनराशि 12 वर्ष में दोगुनी हो जाती है तो वार्षिक ब्याज की दर होगी, तो वार्षिक ब्याज की दर आठ पूर्णांक एक बाई तीन प्रतिशत होगी। अर्धवार्षिक रूप से संयोजित 20% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने समय में दस हज़ार रुपये की धनराशि तेरह हज़ार तीन सौ दस रुपया हो जाएगी? एक पूर्णांक एक बाई दो वर्ष में। एक दुकानदार अपने माल को उसके क्रय मूल्य से 30% अधिक दर पर अंकित करता है, किंतु बिक्री के समय 10% की छूट देता है। उनका लाभ है, उनका लाभ 17% है।
क्वेश्चन नंबर उनासी देखिए, राइट आंसर जो है उनासी का छप्पन पूर्णांक दो बाई तीन दिन हो जाएगा। यदि समान योग्यताओं वाले दो व्यक्ति दो कर्तव्यों को दो दिन में संपन्न करें तो समान योग्यताओं वाले 100 व्यक्ति उसी प्रकार के 100 कर्तव्यों को संपन्न करने में कितना समय लेंगे? दो दिन, ऑप्शन डी हो जाएगा दो दिन। क्वेश्चन नंबर इक्यासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ए को ग्यारह प्रतिशत का लाभ है। क्वेश्चन नंबर बिरासी का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चौदह रूट अंडर तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर तिरासी राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। एक सौ चौरासी का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा बारह वर्ष। एक सौ पचासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सत्ताईस सौ रुपया। एक सौ छियासी देखिए, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत। एक सौ सतासी सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा दस। एक सौ अठासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा two root under five. Question number नवासी का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सत्ताईस वर्ष। नब्बे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा वन बाई एन। इक्यानवे देखिए सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, इक्यानवे का सही उत्तर बी हो जाएगा अठारह। क्वेश्चन नंबर बिरानवे सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा आठवां। तिरानवे का सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा एक सौ। क्वेश्चन नंबर चौरानवे right answer option C five by तीन। पंचानवे का सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा दो। छियानवे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दो, ऑप्शन डी हो जाएगा दो छियानवे का। क्वेश्चन नंबर संतानवे ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा नब्बे हज़ार। निन्यानवे ऑप्शन डी हो जाएगा पचास। एक सौ का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा zero point zero zero five. Question number एक सौ एक देखिए सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। एक सौ दो, एक सौ दो का जो है राइट आंसर आपको यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा तीस। एक सौ चार का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा तीन सौ छियासठ डिग्री। निर्देश दिया गया है और ये निर्देश को पढ़ के क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच और छः को सॉल्व करना है। तो एक सौ पाँच का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। एक सौ छः का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। Question number एक सौ सात राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए एक सौ आठ सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा एक सौ आठ का। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ सही उत्तर जो है यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा नौ का। निर्देश को पढ़ के एक सौ दस और एक सौ ग्यारह को बनाना है तो क्वेश्चन नंबर एक सौ दस का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा चार और एक सौ ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 112 ऑप्शन डी होगा सही उत्तर। 113 का ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। ऑप्शन 114 का ऑप्शन बी हो जाएगा। Question number 115 right answer option A हो जाएगा। 116 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। 322, 117 का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा बी सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 118 का राइट आंसर आपको यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए एक दिन पहले। Question number 119 right answer option C होगा। क्वेश्चन नंबर 120 और 21 जो है निर्देश को पढ़ के आपको बनाना है, तो 120 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, 121 का ऑप्शन डी हो जाएगा। Question number 122 option C. Question number 123 option B होगा 18 किलोमीटर। 124 राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 23। निर्देश को पढ़ के क्वेश्चन 125 और 26 सॉल्व करना है, तो 125 का ऑप्शन डी होगा, 126 का ऑप्शन ए होगा। 127 देखिए, 127 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अविवाहित शिक्षित महिला खिलाड़ी। Question number 128 right answer option C होगा फर्श। 129 का ऑप्शन सी हो जाएगा बिल। 130 का ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 131 ऑप्शन बी हो जाएगा 5। Question number 132 right answer option B होगा केवल 2 और 4 निकलते हैं। 133 सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, 133 का डी हो जाएगा व्हेल। 134 का जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। 144, 135 का ऑप्शन ए हो जाएगा बेटी। 136 का ऑप्शन बी होगा बहू। क्वेश्चन नंबर 137 ऑप्शन सी हो जाएगा। 138 का ऑप्शन डी। एक सौ उनचालीस का ऑप्शन सी होगा 1978। 140 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 141 ऑप्शन डी उत्तर। 142 ऑप्शन ए होगा। 143 ऑप्शन डी हो जाएगा। 144 का राइट आंसर जो है ऑप्शन ए होगा 7। 145 का ऑप्शन बी हो जाएगा 22। 146 का जो है राइट आंसर ऑप्शन बी होगा 5 किलोमीटर। इसके बाद एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस का ऑप्शन बी होगा। एक सौ सैंतालीस के बाद 148 देखिए, 148 का ऑप्शन ए। एक सौ उनचास, एक सौ उनचास का देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपको यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, केवल 2 निष्कर्ष निकलता है। 150 का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा।
कोई महिला टेनिस क्लब की सदस्य नहीं है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में रुक्मिणी पब्लिकेशन का दूसरा सेट कंप्लीट हो गया। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा जल्दी रिप्लाई करने का। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तीसरा सेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।